जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा पीएन चपड़ासी की भर्तियां आनी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो दोस्तों, फिलहाल अभी एक ही सर्कल की जो भर्ती है वो जारी की गई है, तो उसके बारे में हम आगे आपको वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इसके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास होनी चाहिए और इस फॉर्म के लिए जो लास्ट डेट जारी की गई है वो इकतीस मार्च 2023 दी गई है। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे कि आपने जो इसका एप्लीकेशन परफॉर्म है वो कहाँ पर सेंड करना है और उसमें आपको और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, तो उसके बारे में भी हम आगे आपको वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी आने वाली सभी वैकेंसीज की डिटेल के बारे में आपको अपडेट होता रहे। तो दोस्तों, ये जो वैकेंसी है ये पंजाब नेशनल बैंक रेवाड़ी के द्वारा जारी की गई है, जिसकी लास्ट डेट 31 मार्च 2023 दी गई है। तो दोस्तों, ये जो रिक्वायरमेंट है ये requirement for the post of peon सेवादार या चपड़ासी के पदों पर भर्ती जारी की गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी योग्यता रहेगी वो दसवीं पास है, महिला और पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं और ये ऑफलाइन फॉर्म है और इसके लिए आपको कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा। तो दोस्तों, इसमें जो है आपको टोटल एक पोस्ट जारी की गई है सेवादार की, जिसमें आपकी एज लिमिट 22 से 40 साल तक दी गई है और इसमें जो आपकी सैलरी है वो 8000 प्रति माह रहने वाली है और योग्यता आपकी दसवीं पास रखी गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी आयु की गणना है वो 31 मार्च 2023 के अनुसार की जाएगी और इसका बाकी इसके बाद इसमें आपको इसका कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इसका जो एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा है वो आप कहाँ पर सेंड करोगे। तो इसको सेंड करने का जो एड्रेस है वो है director Punjab National Bank rural self employment training institute Manethi near government industrial training institute Kund K U N D district Rewari बारह इकतीस जीरो दो हरियाणा। इस पर आपने जो है इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा और इसके साथ जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपने साथ में लगाकर भेजने हैं। तो दोस्तों, इसके साथ जो आपने डॉक्यूमेंट अटैच करना है उसमें आपका शैक्षिक मतलब आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट लगेगा, जन्म तिथि का प्रमाण पत्र जिसमें आप दसवीं का प्रमाण पत्र भी लगा सकते हो। इसके बाद आपका जाति प्रमाण पत्र वो भी लगना है। अगर आपके पास कोई अनुभव है तो एक्सपीरियंस है तो वो भी आप इसके साथ डॉक्यूमेंट लगा सकते हो। इसके बाद आपका आधार कार्ड की प्रतिलिपि, अगर आधार कार्ड का मतलब फ़ोटोकॉपी आपने लगानी है, और यदि आपके पास कंप्यूटर या उससे संबंधित कोई भी प्रमाण पत्र है तो वो भी आप इसके साथ लगा सकते हो। और इसके साथ आपने एक लिफाफा भी डालना है जिसके ऊपर आपका प्रॉपर एड्रेस होना चाहिए। तो दोस्तों इसके साथ ही इसका जो आवेदन आप जिस लिफाफे में भेजोगे उसके ऊपर आपने application for the post of peon category कौन सी है वो आपने कैपिटल लेटर में भरना है। और दोस्तों इसका जो फॉर्म है वो भी आपने कैपिटल लेटर में बड़े अक्षरों में भरना है। तो दोस्तों ये इसके बारे में पूरी जानकारी थी। अगर इसके रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।